Hello friends, welcome back to MOM&KIDS CARE. मैं हूं ज्योत्सना। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, मैंने एक वीडियो अपलोड की थी कुछ दिनों पहले जिसमें मैंने बताया था कि अगर आप कंसीव नहीं कर पा रही हैं तो क्या-क्या ऐसा तरीका है जिसके बाद आप कंसीव कर सकती हैं और जो माँ बनने की जो सुख है वो आप ले सकती हैं। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आप जाकर देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी। और आज का जो टॉपिक है जिसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। मुझे लगता है कि जब भी कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है उसके दिमाग में पहला क्वेश्चन यही आता होगा कि हमारा जो बेबी है वो बॉय है या Girl है। यहाँ तक कि हम उसके फैमिली में भी ये क्वेश्चंस होते होंगे, उनके पूरे परिवार में ये जो नाइन मंथ का जो एक टेन्योर रहता है इसके बीच में हमारा जो फैमिली है, जो मदर है, फादर है, सबके मन में यही रहता है कि बच्चा जो बेबी है वो बॉय है या Girl है, लड़का है या लड़की है। तो आज हम कुछ प्रेडिक्शन करने वाले हैं। आ, ये हमने अपने बड़ों से भी सुना होगा या कहीं देखा भी होगा। अभी इस चीज़ की पुष्टि नहीं है कि ये हंड्रेड परसेंट सही है या नहीं, लेकिन आ, मैंने जो मेरे केस में देखा था इताशा के टाइम में, साथ ही मेरी एक आ, मेरी सिस्टर भी प्रेग्नेंट थी तो उनको बेबी बॉय हुआ था, मुझे बेबी Girl हुई थी। इसी experience में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि क्या हुआ था और किस प्रेडिक्शन को सही मानना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जान लेते हैं कि क्या ये लक्षण है जिससे हमें पता चले कि पेट में बॉय है या Girl है। तो पहला है पेट की लाइन। अगर आपने Baby Conceive किया है बॉय तो आपके जो लाइनिंग है वो सीधा चेस्ट से लेके पेट के निचले हिस्से तक, एकदम नाभि से सटते हुए वो निचले हिस्से तक जाएगा और एकदम सटीक एक लाइन में, तो आपने बेबी बॉय Conceive किया है। और अगर आपका जो पेट का लाइन है वो जिगजैग या कुछ टेढ़ा मेढ़ा सा या फिर कुछ रहेगा फिर उसके बाद हट जाएगा, उस हिसाब से रहता है, तो आपने बेबी Girl Conceive की हुई है। मेरे साथ जो था बिल्कुल मेरा सीधा लाइन नहीं था, जिगजैग टाइप का था, तो यस मेरे को बेबी Girl हुई। इससे पता चलता है कि हाँ, ये लक्षण कुछ हद तक सही है। सेकेंड पॉइंट है हार्ट रेट। अगर आपने बेबी बॉय Conceive किया है तो उसका जो हार्ट रेट, जब आप अल्ट्रासाउंड कराने जाओगे तो देखोगे कि उसका जो हार्ट रेट है वो अराउंड 135 से 145, 147 इसके बीच में ही रहेगा, उससे ज़्यादा नहीं रहेगा। और अगर आपने बेबी Girl Conceive किया है तो आपका जो बेबी का हार्ट रेट है वो 160 से अबव ही रहेगा, 170, 176 तक चला जाता है। तो ये वाला बात भी सच है, क्योंकि जब इताशा होने वाली थी और हम अल्ट्रासाउंड के लिए जाते थे तो उसका जो हार्ट रेट है वो हमेशा ही 170 के ऊपर ही रहता था, और 172, 173 इस हिसाब से। जब 9 मंथ्स मेरे पूरे हो चुके थे और होने वाली थी तब थोड़ा सा कम हुआ था, वो, अ, 160, 159 इस तरह से गया था लास्ट लास्ट तक। थर्ड पॉइंट है चेहरे की रंगत या स्किन ग्लो होना। ये बोला जाता है कि अगर, अ, मदर का स्किन ग्लो हो रहा है, चमक रहा है, तो यकीनन उसको बेबी गर्ल है। और अगर चेहरा डल है और स्किन में बहुत ज़्यादा हेयर ग्रोथ हो चुका है तो आपका बेबी बॉय है। फोर्थ पॉइंट है ड्यू डेट से पहले या बाद में होना। तो ड्यू डेट से पहले अगर आपको बेबी हो रहा है तो आपको बेबी बॉय है, और अगर ड्यू डेट हो चुका है, फुल टर्म के बाद बेबी हो रहा है, तो ये जो है बेबी गर्ल है। ये मुझे नहीं समझ में आया कि इसमें सही है या गलत है, क्योंकि मैंने बहुतों को ऐसा देखा है कि, अ, बेबी को फुल टर्म पूरा ख़त्म हो चुका उसके बाद बेबी बॉय हो रहा है। और किसी किसी को मैंने ये भी देखा है कि सेवन एट मंथ कंप्लीट हुआ, जैसे नाइन्थ में गए तो बेबी गर्ल हो गई। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कितनी सच्चाई है या नहीं है। बेबी अगर हेल्दी है और पूरे टर्म लेके बेबी हो रहा है तो वही अच्छा है। तो नेक्स्ट है मॉर्निंग सिकनेस। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों में अगर आपको मॉर्निंग सिकनेस है, नोजिया है, उल्टी जैसा मन होता है, अजीब सा मन करता है सुबह उठते के साथ ही, तो आपको है बेबी गर्ल। और अगर आपको ऐसा कुछ नहीं है तो आपको है बेबी बॉय। तो इसमें कितनी सच्चाई है ये तो मुझे नहीं पता। मुझे मॉर्निंग सिकनेस होती थी और बहुत ज़्यादा होती थी। सुबह उठकर मैं कुछ खा लेती थी तो उल्टी जैसा लगता था, मन बिल्कुल कुछ करने का मन होता ही नहीं था। तो, अ, ये भी बेबी बॉय हुए हैं और अगर उन्होंने मॉर्निंग सिकनेस का फील किया है तो ज़रूर आप मुझे कमेंट में जाके बताएं, तो इससे पता चल पाएगा कि यस ये भी मिथ है, क्योंकि सभी को हो सकता है या फिर नहीं। नेक्स्ट है बेकिंग सोडा। ये बेकिंग सोडा वाला जो आइडिया है ये मैंने कभी किया नहीं अपनी क-, प्रेगनेंसी के टाइम में और मुझे पता नहीं है, लेकिन मैंने कहीं पढ़ा है तो इसीलिए मैं ये बोल रही हूँ। अब आपने अगर किया होगा ट्राई अपने घर में तो ज़रूर मुझे कमेंट में जाके बताइएगा। इसमें ये बताया गया है कि अगर जो प्रेग्नेंट लेडी है वो अपना मॉर्निंग का यूरिन में अगर सोडा मिलाती है और बहुत ज़्यादा झाग निकल रहा है तो उनको बेबी बॉय है, और अगर झाग नहीं निकलता है, नॉर्मल रहता है, तो उनको बेबी गर्ल है। तो इसके बारे में मैं आपको बिल्कुल प्रूफ मैं नहीं बता सकती हूँ, क्योंकि मैंने भी इसको कहीं पढ़ा था और मेरे पास इसका कोई experience नहीं है, मैंने इसको कभी ट्राई नहीं किया है अपनी प्रेगनेंसी के दौरान। अगर आपने किया है तो आप ज़रूर मुझे कमेंट में जाकर बताइए। और क्या ये सच है, क्या ये आपके साथ हुआ है और उसका रिजल्ट वही आया है जो कि मैंने आपको बताया, तो ज़रूर मुझे बताइएगा। नेक्स्ट है मीठा या नमकीन। अगर आपको मीठा या स्वीट खाने का मन करता हो तो आपको है बेबी गर्ल, और अगर आपको नमकीन या कुछ खट्टा इस तरह का कुछ खाने का मन करे तो आपको है बेबी बॉय। ये वाला जो प्रेडिक्शन है मुझे नहीं लगता कितना सही है कितना गलत है, क्योंकि मेरे प्रेगनेंसी के दौरान मैंने सब कुछ खाया, मुझे खट्टा भी अच्छा लगता था, मुझे मीठा भी अच्छा लगता था, नमकीन भी मैं खाती थी, तो ये मुझे नहीं पता। अगेन आप ही बताइएगा आपके साथ क्या हुआ कमेंट में जाकर। नेक्स्ट है लेफ्ट या राइट की ओर पीट कर कर सोना। तो प्रेगनेंसी के टाइम तो हम लेफ्ट या राइट ही आ, सो सकते हैं। मैंने कभी अपने प्रेगनेंसी के दौरान ये कभी मैंने महसूस नहीं किया, फील नहीं किया, या फिर मुझे पता भी नहीं कि किस करवट लेकर मैं सोया करती थी। लेकिन ये भी मैंने कहीं पढ़ा ही था कि अगर आपको लेफ्ट की ओर मुड़ के सोने का रहता है, आराम लगता है, आप अगर लेफ्ट की ओर कंफर्टेबल है, लेफ्ट की ओर सोने पर आपको अच्छा लगता है तो आपको है बेबी बॉय, और अगर आप राइट की तरफ कंफर्टेबली सोते हैं तो आपको है बेबी गर्ल। तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप किस तरफ सोना पसंद करते थे और आपको कौन सा बेबी हुआ, या फिर आप अगर प्रेग्नेंट हैं तो भी मुझे बताइए कि आपको किस तरफ सोना पसंद है। तो फ्रेंड्स, इन लक्षणों से पता चलता है कि आपके अंदर बेबी बॉय है या बेबी गर्ल। हम ये प्रेडिक्शन से इसलिए करते हैं ताकि हम हमारे अंदर जो एक उत्सुकता रहती है, एक एक्साइटमेंट रहती है कि बेबी बॉय है, बेबी गर्ल है, तो उसको जानने के लिए हम लोग ये सारे प्रेडिक्शन करते रहते हैं। लेकिन ये सच है, सही है, गलत है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे वो बेबी बॉय हो या बेबी गर्ल हो, दोनों को समान प्यार ही मिलेगा। तो उम्मीद है आपको जो आज का ये वीडियो है पसंद आया होगा। अगर कोई queries हो तो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिएगा, या फिर आप किसी के बारे में भी जानना चाहते हो तो वो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, और अगर पहली बार चैनल देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को। फिर मिलती हूँ एक नए और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय।